हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग बात करेंगे ये सिनकॉम फॉर्मुलेशंस लिमिटेड। ये जो स्टॉक है काफ़ी अट्रैक्टिव स्टॉक, क्योंकि जो प्राइस रेंज में ट्रेड कर रहा है 1.83 मतलब एक रुपया 83 पैसा में अभी ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तो काफ़ी इन्वेस्टर ऑलरेडी ये इस शेयर में इन्वेस्टमेंट करके रखे होंगे शायद, एंड काफ़ी इन्वेस्टर्स जो लॉन्ग टाइम के लिए penny stocks खरीदना चाहते हैं वो भी शायद सिनकॉम फॉर्मुलेशंस लिमिटेड को बाई करने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं। तो मैं इसको पूरा फंडामेंटल एनालाइज करके आपको बताऊंगा कि ये ये जो शेयर है लॉन्ग टाइम के लिए कैसा रह सकता है। तो अंत तक बना रहिएगा, एंड अगर चैनल में नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब करके चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करता हूँ। सिनकॉम फॉर्मुलेशंस लिमिटेड ये जो कंपनी है मैन्युफैक्चरर मैन्युफैक्चरर है। ये जो कंपनी है टैबलेट से लेके लिक्विड से लेके सिरप से लेके बहुत कुछ बनाती है। और ये जो कंपनी का मार्केट कैप देखिए एक सौ करोड़ का करीब करीब इसका मार्केट कैप है। तो मार्केट कैप का हिसाब से एक पेनी स्टॉक में एक सौ तियालीस वन फोर्टी थ्री करोड़ का एक मार्केट कैप एक ख़राब नहीं है। मार्केट कैप का हिसाब से लगभग फिट बैठता है। बुक वैल्यू में अगर हम लोग देखेंगे तो बुक वैल्यू करीब करीब दो का बुक वैल्यू है। बुक वैल्यू का हिसाब से भी कंपनी करीब करीब ठीक ही बैठता है। आर ओ सी ई अगर हम लोग देखें तो करीब करीब साढ़े नौ का आर ओ सी ई है। तो आर ओ सी ई भी कुछ ठीक ठाक ही है। अगर स्टॉक अगर लॉन्ग टाइम लॉन्ग टाइम के लिए सिलेक्ट करते हैं तो लिस्टेड है ओनली बी एस ई में। अगर एन एस ई में भी अगर लिस्टेड होता तो कंपनी और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव होती। ओनली बी एस ई में लिस्टेड है तो हो सकता है आने वाले दिन में एन एस ई में भी लिस्टेड हो। और करंट प्राइस जो चल रहा है इसका, जैसे कि मैंने बताया वन पॉइंट एट थ्री रुपीज़, मतलब एक रुपया तिरासी पैसा का अभी इसका भाव मार्केट में चल रहा है। और ये जो स्टॉक है अपर सर्किट में चल रहा है, लेकिन सर्किट बार बार खुल जाता है, बाई कर सकते हैं इजीली अगर आप चाहे तो। स्टॉक का पी ई दस का करीब करीब है। R O E return on equity भी ठीक ही है यहाँ पे एट पॉइंट सेवन वन का। फिफ्टी टू वीक में चालीस पैसा का लो बनाने के बाद में ढाई रुपया तक का हाई ऑलरेडी बना चुका है। डिविडेंड कंपनी नहीं देता है। और सेल्स ग्रोथ लास्ट तीन साल में जो सेल्स ग्रोथ है वो पॉजिटिव में है। और इसका जो है सेल्स ग्रोथ देखिए 0.52 परसेंटेज का सेल्स ग्रोथ पॉजिटिव में है। और इसका जो फेस वैल्यू है, फेस वैल्यू एक रुपया का दिखाई दे रहा है यहाँ पे। तो ये जो फंडामेंटल जो हम लोग देख लिए अभी, फंडामेंटल के हिसाब से स्टॉक करीब करीब बाई करने के लिए लॉन्ग टाइम के लिए, लिए तो ठीक ही बैठ रहा है। इसका थोड़ा फर्दर हम लोग देखेंगे फिनेंशियल में और क्या-क्या जो पैरामीटर्स होते हैं सब कुछ देखने के बाद में हम लोग डिसाइड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसका जो चार्ट के हिसाब से दे, देख रहे हैं यहाँ पे करीब करीब 2015 में देखिए, ये मैक्सिमम दिखा रहा हूँ मैं लाइफ टाइम में कितना तक का रैली किया है। करीब करीब 2015 में साढ़े आठ रुपये का रेंज में था ये स्टॉक, और ये आपका दो हज़ार दो हज़ार सोलह का करीब करीब 2014 एंड 16 का बीच में ये जो स्टॉक था करीब करीब बारह रुपया तक का भी हाई बना चुका है। तो जो स्टॉक है ये जो अभी का रेंज है उसी में काफ़ी दिनों से ट्रेड कर रहा है दो रुपया तीन रुपये तक, लेकिन एक टाइम में ग्यारह बारह रुपये तक भी ये जो स्टॉक है जाके आ चुका है। और ये जो स्टॉक है इसका जो पेयर कंपनी सब है यहाँ पे अजंता फार्मा वगैरह था। और इसका तो जो हम लोग अभी देखिए यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट में अगर एक बार फोकस करेंगे, क्वार्टरली रिजल्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहाँ से हम लोगों को जो है उसका सेल्स फिगर पता चलेगा। तो सेल्स फिगर में देखिए जो सेल्स है 2017 जून का जो सेल्स नंबर है 41 करोड़ का है और इसका जो 2018 जून का है 32 मतलब घट गया है और 2020 का जो सेल्स फिगर है 43 मतलब अगर एवरेज हम लोग अगर कैलकुलेट करें तो 2007 में 41 का और 2020 में 2017 में 41 एंड 2020 में जाके 43 हुआ है। तो थोड़ा सा ग्रोथ हुआ है लेकिन ग्रोथ है, सेल्स में जो है ग्रोथ है। और एक्सपेंस एक्सपेंस में अगर हम लोग ध्यान दें तो एक्सपेंस देखिए, एक्सपेंस पहले 2017 में जो था अभी जो एक्सपेंस है एक्सपेंस भी थोड़ा सा ज़्यादा हुआ है, ये नेगेटिव एक पॉइंट है। और इसका जो है नेट प्रॉफिट में अगर हम लोग ध्यान दें तो नेट प्रॉफिट पहले जो होती थी 2017 का डेटा वाइज 2.03 का जो नेट प्रॉफिट हुआ करती थी 2018 में जाके 2.05 मतलब थोड़ा सा प्लस हुआ है। जून में 2.97 थोड़ा सा प्लस हुआ है। मार्च 2020 में फिर से थोड़ा सा प्लस हुआ है। मतलब प्रॉफिट की तरफ कंपनी जा रही है ईयर टू ईयर। अगर हम लोग देखें इसका फिनेंशियल में क्वार्टरली रिजल्ट में तो profit year to year company ला के दे रही है, एक बहुत ही पॉजिटिव बात है। और नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे जो देखेंगे इसको देखिए बैलेंस शीट में हम लोग जानेंगे कि कंपनी का जो है डेट कितना का है। ये जो कंपनी है देखिए करीब करीब जो है 2007 2008 से लेके 2008 से लेके अभी 2020 तक करीब करीब पहले तो थोड़ा बहुत डेट कंपनी का था और अभी कंसिस्टेंटली जो है, है ये जो डेट है घटते घटते अभी जो है दो करोड़ रुपया का जो है डेट अभी दिख रहा है twenty twenty two thousand twenty twenty तक। तो ये जो डेट है बोरोइंग्स में तो डेट बहुत ही ज़्यादा कम हो गया है, ये काफ़ी एक गुड पॉइंट है to buy a stock, specially the penny stocks. तो एसेट्स भी देख लेते हैं कंपनी का। एसेट्स में देखिए पहले जो एसेट्स थे अभी जो एसेट्स है कम करीब करीब तीन गुना ज़्यादा हो गया है, मतलब एसेट्स भी बढ़ रहे हैं। तो कंपनी का डेट भी कम हो गया है एंड जो है एसेट्स भी ज़्यादा हो गया है। एक बहुत ही एक अच्छा पॉजिटिव एक पॉइंट है बाई करने के लिए। और कैश फ्लो में अगर देखेंगे हम लोग तो ये ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट तो है नहीं, फिर भी सारे पॉजिटिव में है। आप ये उस पैरामीटर के हिसाब से ही फिट बैठता है। और अगर प्रोमोटर का अगर होल्डिंग देखें हम लोग, यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर देखें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में मैं यही बात बोलना चाहूँगा कि इसमें अगर प्रोमोटर का भी मैक्सिमम होल्डिंग जो है प्रोमोटर एंड पब्लिक का है, बाकी किसी का नहीं है। अगर इसमें अगर कोई म्यूचुअल फंड का या फिर फिनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का या फिर डीआईआई का या फिर एफआईआई का थोड़ा सा अगर कोई होल्डिंग अगर होता तो स्टॉक बाई करने के लिए और भी अच्छा होता। लेकिन चलिए स्टॉक में जो है कोई एफआईआई और डीआईआई का होल्डिंग फ़िलहाल तो नहीं है, लेकिन फिर भी ओवरऑल अगर हम लोग इसको जांच करें तो काफ़ी पैरामीटर में ये कंपनी फिट बैठती है सिनकॉम फॉर्मुलेशंस लिमिटेड। और ये जो कंपनी है आने वाले दिन में हो सकता है कि अच्छा खासा एक बड़ा कंपनी तो ना बने, लेकिन एवरेज एक अच्छा खासा रिटर्न देने वाला करीब करीब एक मतलब एकदम बड़े एमएनसी तो नहीं, लेकिन फिर भी एक रेपुटेड एक ब्रांड बनने का काफ़ी दम तो यहाँ पे रखता है। काफ़ी सालों का ट्रैक रिकॉर्ड तो ऑलरेडी है ये कंपनी का, और आने वाले दिन में अच्छा करने का भी अच्छा खासा यहाँ पे दम तो रखता है। डॉक्यूमेंट्स में अगर देखेंगे तो वहाँ पे कोई ख़ास कुछ जो डेटा है यहाँ पे नहीं मिल रहा है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा। ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।